हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल यूपी जी के में और आज हम यूपी के बारे में जनगर्णा से संबंदित कुछ आंकड़ों के बारे में अध्यन करेंगे तो सीधे ही स्टार्ट करते हैं क्वेस्चिन जनसंख्या से संबंदित क्या आंकड़े हैं 2011 जनगर्णा के अनुशार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है 19,98,12,341 हो सकता है इस टाइम जनसंख्या उत्तर प्रदेश की इस से ज्यादा हो लेकिन ये जो आंकड़े हैं ये 2011 की जनगर्णा के अनुशार है दूसरा क्वेश्चिन है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितने प्रतिसत की योगदान देती है भारत की जनसंख्या में यानि की साड़े सोला प्रतिसत कहने का मतलब है जो भारत की जनसंख्या है उसका साड़े सोला प्रतिसत केवल उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है उत्तर प्रदेश की सबसे कम जन संख्या वाला जिला कौन सा है तो वो है महोबा अगला कोश्चन है जन संख्या घनतों से संबंदित उत्तर प्रदेश राज्य का जन संख्या घनतों कितना है तो वो है 839 कहने का मतलब है कि एक वर्ग किलोमेटर में कितने लोग निवास करते हैं उत्तर प्रदेश में तो वो 829 लोग निवास करते हैं उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा सरवाधिक जनसंख्या घनत्तो वाला जिला कौन सा है वो है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या घनत्त वाला जिला वो है ललितपूर अगला चुग क्वेश्चिन है वो साक्छर्ता से संबन्देत है उत्तर प्रदेश की कुल साक्छर्ता 67.6 प्रतिसत उत्तर प्रदेश का स्हारवाधिक साख्छर्टा वाला जिला कौन सा है वो है गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश का सबसे कम साख्छर्टा वाला जिला कौन सा है वो है स्रावस्ति उत्तर प्रदेश में कुल पुरुष साख्छर्टा 77.2 प्रत्षत उत्तर प्रदेश में कुल महिला सच्छर्ता 5710 मलो एकाट प्रत्सत इस आंकड़े से पता चलता है कि महिलाएं कम पढ़ी लिखी हैं कम साक्छर हैं पूरसों की अपेक्छा उत्तर प्रदेश का सरवादिक पूरुस साच्छर्ता वाला जिला कौन सा है गौतम बुद्धनगर उत्तर प्रदेश का सरवादिक महिला साच्छर्ता वाला जिला कौन सा है कानपूर उत्तर प्रदेश का सबसे कम पुरुष साच्छर्टा वाला जिला स्रावस्ती और उत्तर प्रदेश का सबसे कम महिला साच्छर्टा वाला जिला भी स्रावस्ती है लिंगानुपात से समंदित आकड़े देखते हैं उत्तर प्रदेश का कुल लिंगानुपात नौसबार है लिंगानुपात का मतलब होता है 1000 पूर्षों की तुल्ना में कितनी महिलाएं हैं इस प्रदेश में उत्तर प्रदेश का सरवादिक लिंगा अनुपात वाला जिला कौन सा है जौनपूर उत्तर प्रदेश का सबसे कम लिंगा अनुपात वाला जिला कौन सा है वो है गौतम बुद्धनगर तो यह रही आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब करें धन्यवाद